राम राम, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, फिट होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे। और आज की वीडियो SSC CPO 2024 के ऊपर ये वीडियो रहेगी। कई सारे मेरे दोस्त जो है सीपीओ वाले भी हैं हमारे इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, जो कि हालांकि मोस्ट ऑफ my जो फॉलोअर्स हैं हमारे, ज़्यादातर हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो सभी के सभी जो है, ज़्यादातर सभी को नहीं होंगे लेकिन ज़्यादातर ssc gd वाले हैं। लेकिन लेकिन सीपीओ वालों की भी कमी नहीं है हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं। मैं सीपीओ के ऊपर वीडियोस हालांकि कम बनाता हूं, लेकिन आज की वीडियो रहेगी SSC CPO के फिजिकल के ऊपर, क्योंकि आप जानते हैं SSC CPO 2024 का जो फिजिकल है की डेट जो है वो आ चुकी है और 14 अक्टूबर से आपके फिजिकल शुरू होने वाले हैं। तो सोचा क्यों नहीं एक वीडियो बना ली जाए, क्योंकि मैं इससे पहले भी SSC CPO 2000 जो पहले हुआ था 23 वाला नहीं दे पाया था, 22 वाला का मैं फिज़िकल फिट था, ठीक है। तो क्या क्या होता है प्रोसेस में और किस प्रकार से आप भी जो है पहले ही प्रयास में फ़िज़िकल आप क्लियर कर सकते हैं, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले मेन जो चीज़ है इसकी मुझे लगता है वो है 1600 मीटर रनिंग। 1600 मीटर रनिंग जो लड़के फिज़िकली जो है इन्वॉल्व रहते हैं अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ में, या जिन लड़कों ने आर्मी की या इस प्रकार की भर्ती दी हुई होती है, तो वो तो उनके लिए तो कोई कोई बड़ी चीज़ नहीं है। साढ़े छः मिनट में मारना 1600 मीटर बहुत आसान टास्क होता है। लेकिन हम हमारे जैसे जो सीजीएल की या मतलब ज़्यादातर जिनका फोकस पढ़ाई पर होता है और धीरे धीरे करके फिर उम्र बढ़ने लगती है, 21 22 23 24 25 उम्र हो जाती है, और तो वो फुर्ती स्फूर्ति नहीं रहती है कि 1600 मीटर जो है आप छः मिनट साढ़े पाँच मिनट में मार सको, ठीक है। तो साढ़े छः मिनट भी एक ठीक ठाक टाइम होता है, ठीक है। तो आ, आपका साढ़े छः मिनट में करना होता है और इसके लिए थोड़ा टाइम भी आपको चाहिए होगा। सबसे ज़्यादा जो लड़के बाहर होते हैं फिजिकल में वो इस साढ़े छः मिनट के में ही होते हैं, इस 1600 मीटर रनिंग में ही होते हैं, ये भी पक्का है, ठीक है। लेकिन ज़्यादा हार्ड नहीं है, अगर आप प्रैक्टिस आपने करी होगी तो आप इजीली कर सकते हैं इस चीज़ को। अब तो खैर बाकी अब तो हफ्ता 10 दिन रह गए हैं, जो शुरू शुरू में जिनका है फिजिकल तो वो तो उनको तो ज़्यादा दिक्कत होगी, ऑब्वियसली होगी, और जिनका थोड़ा देर में है, लेट में है, ठीक है, क्योंकि ये 14 अक्टूबर से चल के शायद नवंबर, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा, 8-10 नवंबर तक ये है, तो उनको तो थोड़ा फ़ायदा रहेगा। लेकिन जिनका शुरू में है तो उनको थोड़ा ज़्यादा जो है प्रॉब्लम होने वाली है। बाकी कोई बहुत बड़ा टास्क भी नहीं होता है कि आप नहीं कर पाओगे। अगर आप 4 राउंड बढ़िया तरीके से अपने बढ़िया स्टेप्स रख के अगर दौड़ते हैं तो ईजिली आप इसे पास कर सकते हैं, ठीक है। बाकी वहाँ पर भीड़ रहेगी, ग्रुप रहेगा, दौड़ेगा तो आपको जो है बस आगे वाले को फॉलो करते चलना है और कुछ नहीं करना है। अगर आपको दिक्कत है तो बहुत बड़े बड़े भारी भरकम लड़कों को मैंने फिजिकल फिट होते हुए देखा है। मेरे साथ जब पिछली बार सीपीओ में फिजिकल फिट हुआ था, लगभग 85 या 90 केजी का था लड़का। वो अभी मेरा वो दोस्त भी है, मेरे पास नंबर भी है, संपर्क भी उसके साथ है। और उन्होंने बाद में हालांकि सीआरपीएफ ज्वाइन नहीं की थी, एसआई से छोड़ दिया था उन्होंने, लेकिन उस बंदे का डेडिकेशन काफ़ी लाजवाब का था और जिस प्रकार से उन्होंने फिजिकल सोलह सौ मीटर मारी थी तो मैं उसी दिन उनका फ़ैन हो गया था, ठीक है। तो ये चीज़ था, ठीक है। तो आपका हो गया, रनिंग कर लोगे मुझे पता है। उसके बाद सौ मीटर की रनिंग होती है स्प्रिंट, वो हर कोई पास कर लेता है, उसमें कोई दिक्कत ऐसी किसी को नहीं होती है। स्प्रिंट हो गया आपका, सोलह सौ मीटर हो गया। फिर थर्ड इवेंट आता है आपका लॉन्ग जंप का। मोस्टली यही सीक्वेंस रहेगा आपका इवेंट्स का। लॉन्ग जंप जब होती है तो यहाँ पर मेन बारह फीट ही है, ज़्यादा तो नहीं है, तो हर कोई लॉन्ग जंप बारह फीट कर सकता है लगभग लगभग। दिक्कत आती है आपके फॉल हो जाते हैं या आपका दौड़ते आप जाते हैं और आप स्टेप आपके सही नहीं बन पाते, तो इस चीज़ से थोड़ा सा बचने की ज़रूरत होती है। मैं अपना बताऊँ तो मैं पिछली बार जब गया था सीपीओ देने, फिजिकल देने, तो मेरा पहला अटैम्प्ट फॉल हो गया था। फिर सेकंड अटैम्प्ट में मैंने जो है वो आ, किया था, ठीक है। तो इसका विशेष ध्यान रखना, ज़्यादा लड़के इसमें फेल होते नहीं है वैसे, एक आध परसेंट लड़के ही लॉन्ग जंप में बाहर होते होंगे, अदरवाइज सभी पास होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद इंपॉर्टेंट इवेंट है चौथा, और वो है आपका हाई जंप का। और रनिंग के बाद अगर सबसे ज़्यादा किसी में बाहर होते हैं लड़के तो वो इवेंट है आपका हाई जंप का, ठीक है। हाई जंप 120 सेंटीमीटर 3.9 शायद फीट होता है और लगभग 120 सेंटीमीटर के आसपास वो रहता है। तो आपको कोशिश करनी है कि जो ये आपका हाई जंप है इसकी आप बेहतर प्रैक्टिस करो। लॉन्ग जंप और हाई जंप ये दो ऐसे इवेंट है जो मुझे लगता है कि आप हफ्ता भर भी अगर प्रैक्टिस कर लो ना, पाँच सात दिन भी, तो हो जाता है उतने में। कि ये सिर्फ आपके स्टेप्स अगर आपने बढ़िया अपनी स्ट्रेटजी अगर अच्छे से फॉलो कर ली, टेक्निक अगर अगर आपके पास अच्छी है तो आप इजीली जो है ये कर सकते हैं। बाकी रनिंग अलग चीज़ है, रनिंग ऐसा है कि उसके लिए थोड़ा लंबी प्रैक्टिस चाहिए आपको। आपको लगभग हफ्ता दस पंद्रह महीना, दो महीना भी लग सकता है उस चीज़ को आ, कवर करने में। अब मैं बताऊँ तो मैंने अभी कोई प्रैक्टिस नहीं की थी सोलह सौ मीटर की, मैं ट्रेनिंग में था। मैंने सोचा चलो आप जाते हैं सोलह सौ मीटर की एक बार चेक करता हूँ मैं कर पाता हूँ या नहीं कर पाता हूँ। तो मैंने पहले दिन थोड़ा लगभग छः बीस आया टाइम, फिर किया छः पंद्रह, छः दस, ऐसा मेरा टाइम आया। तो मैं दो तीन बार दौड़ा हूँ और अभी रोक दिया है फिर दौड़ना, क्योंकि अभी मैं मेरे पास ग्राउंड नहीं है यहाँ पर। अभी थोड़ा सा आप देख सकते हो पीछे का सीनरी मेरी, ग्राउंड वगैरह नहीं है और रोड है, और रोड में रोड भी खड़ी चढ़ाई है, तो थोड़ा सा यहाँ पर बस मैं उतना ही दौड़ रहा हूँ, एक किलोमीटर के आसपास ही, ठीक है। तो हाई जंप बढ़िया टेक्निक से करोगे तो हो जाएगा और इसके लिए कोई प्रैक्टिस भी ज़्यादा नहीं चाहिए आपको, ठीक है। उसके बाद अगला है आपका शॉर्ट पुट। गोला फेंकना होता है और बहुत ही आसान है, उसमें कुछ नहीं है। कोई अगर हाथ टूटा हुआ भी है तो वो भी फेंक देगा, ठीक है। तो उसकी टेंशन मत लेना, वो ईजिली हो जाएगा फिजिकल। और फिर हाइट और चेस्ट है, हाइट हो सकता है आपका, हाइट तो आपका पहले भी हो सकता है, ये सारे इवेंट शुरू होने से पहले ही आपका हाइट करा लें। चेस्ट आपका लास्ट में हो जाएगा, चलिए ये पहले भी करा सकते हैं। तो चेस्ट हाइट का ऐसा कुछ खास नहीं है, हाइट है पा फिट हो तो हो, नहीं है हाइट तो नहीं है, उसमें कोई क्या कर सकता है ना, ठीक है। तो ये था, आप सभी को बहुत बहुत आ, क्या कहते हैं well wishes from my side, ठीक है। अपना बेस्ट दीजिए, फिजिकल पास कीजिए, क्योंकि जिसने फिजिकल पास कर लिया समझ लो वो सिलेक्शन लगभग लगभग ले गया, ऐसा ही होता है, ठीक है। और बाकी मेंस वगैरह तो होता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले जो हमारे सामने ऑब्स्टिकल है फिजिकल का, पहले ये पार होना चाहिए, ठीक है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही रखता हूँ। उम्मीद करूँगा आप सभी अपना बेस्ट परफॉर्मेंस जो है वो देके आएंगे अपने फिजिकल में। और इस बार दो स्टार मुझे भी चाहिए, दो स्टार यार, कहानी बाद में बताऊँगा, देख रहे हो ना खाली खाली है ये, ठीक है। तो ओके, तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय श्री राम, जय हिंद, बाय बाय।